गर्मियों का मौसम आ गया है और अभी टेम्परेचर है 35 के ऊपर जाने लगा है और उससे भी ज़्यादा जाएगा, जिसके कारण दोस्तों अभी जो flowering Plants हैं, जो Summer Flowering Plants हैं, उनकी फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। पर काफ़ी सारे हमारे चैनल के साथ ऐसे व्यूअर्स जुड़े हैं जो गार्डनिंग में बिगनर्स हैं, उनको पता नहीं लगता है। जो माली होते हैं वो काफ़ी बार ऐसे पौधे उनको दे देते हैं जो गर्मियों में नहीं सर्वाइव करते। तो आज आपको मैं छोटा सा एक वीडियो में दिखाऊँगा कौन कौन से पौधे हैं आप लेकर आ सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले जो हमारे पास पौधा है इसका नाम है सेलोशिया कॉक्सकॉम। ये दोस्तों बहुत ही आसानी से लगाने वाला एक पौधा है। इसमें बहुत सारी वैरायटीज़ आ जाती हैं। एक इसकी कट फ्लावर वाली वैरायटी भी होती है और इसकी dwarf variety celosia armour mix के नाम से मिलती है। ये दोस्तों बीज से भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं, चाहे आप इसकी पौध लेकर आ सकते हैं। पौध ज़्यादातर इंडिया में दस रुपये की एक मिलती है हर एक फ्लावरिंग प्लांट की अगर हम बात करें तो इनको लगाना बहुत ही ईजी रहता है। सिर्फ ये चीज़ का ध्यान रखें जब भी आप इन पौधों को लगाते हैं कि पानी सही पे टाइम पे दें और इनको ज़्यादा ओवर वाटरिंग ना करें। और दोस्तों ये जो कॉक्सकॉम्ब है इसके आप बीज भी सेव कर सकते हो, ये बहुत आसानी से लग जाते हैं। और हमारा दोस्तों जो अगला पौधा है इसका नाम है विंका रोजिया और इसको सदाबहार के नाम से भी जाना जाता है। इसमें आपको बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे और ज़्यादातर गार्डन में ये बहुत ब्राइट कलर्स ऐड करता है। आप देखेंगे जो इसमें पॉसिबल सभी कलर्स हो जाते हैं। जैसे हम सर्दियों में पेटूनिया लगाते हैं, वैसे गर्मियों में विंका और zinnia ऐसे पौधे होते हैं जिनमें आपको कलर्स बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं। और इसकी एक और स्पेशलिटी है कि ये सारा साल टिकने वाला पौधा है, ऐसे नहीं है कि आपका एक साल बाद ये ख़राब हो जाएगा। इसको आप बीज से भी बहुत आसानी से लगा सकते हैं अगर आपने ज़्यादा इसकी बढ़िया वैरायटी लेनी है। और इसके अलावा आप इसका पौधा भी लेकर आ सकते हैं, twenty two twenty five rupees का एक पौधा आपको मिल जाएगा। सिर्फ बारिश के मौसम में दोस्तों आप इसके ऊपर फंगीसाइड एक हफ्ते में एक बार स्प्रे करते रहें, जिसके साथ इसमें फंगस नहीं लगेगी। अदरवाइज़ ये पौधा बहुत अच्छा है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है पोर्चुलाका, जिसको मॉस रोज़ के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों जो पोर्चुलाका का पौधा है इसमें वेरिएशंस बहुत सारी आ जाती हैं कलर्स में। और दूसरी बात इसकी कि हाइट जो होती है ये पौधे की बहुत कम होती है, स्प्रेडिंग ज़्यादा होती है। एज ए बेडिंग प्लांट भी ये यूज़ किया जाता है। जो बीज से लगाने वाली पोर्चुलाका है उसकी हाइट तो बहुत छोटी होती है और बहुत जल्दी से पत्ते निकाल देती है। और इसमें एक मिलती जुलती वैरायटी पर्सलिन आती है जो लंबी स्टेम्स होती हैं पर उनमें जो फूल हैं बहुत ज़्यादा खिलते हैं। इसको लगाने के लिए दोस्तों हमेशा ऊपर से कवर मत करिएगा जब भी आप इसके बीज लगाते हैं। बीज लगाने में अगर आपको डिफ़िकल्टी है तो आप मेरी चैनल पे वीडियो देख सकते हैं, मैंने अपलोड की हुई है। और इसकी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती हैं और इसको बॉटल में भी लगा सकते हैं, जो आपके पास खाली पैकेट होते हैं उनमें भी लगा सकते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है lisianthus, जो बिल्कुल गुलाब के जैसे दिखता है पर है ये असल में lisianthus. और इसकी दोस्तों जो ग्रोथ है बहुत अच्छी होती है। काफ़ी लोग ये गलती से देख लेते हैं कि इस पौधे को विंटर में लगाया जाता है, काफ़ी लोग सोच लेते हैं, पर ये गर्मियों में बिल्कुल जो आप कह सकते हैं बहुत तेज़ वाली गर्मी होती है, उस वक्त ये फूल देने शुरू करते हैं। जैसे आप मान लीजिए मई में ये शुरू करते हैं। ये मेरे पास जो पौधे हैं लास्ट ईयर के अभी तक पड़े हैं और ये बहुत हार्डी प्लांट माने जाते हैं। इसमें कलर्स भी बहुत सारे मिल जाते हैं, पर इसकी जो फ्लावरिंग स्टेज है अगर बीज से लगाओगे पाँच महीने बाद आती है, तो थोड़ा सा आपको पहले इसको तैयार करना पड़ेगा, जैसे अक्टूबर में बीज लगाए जा सकते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है Sunflower. Sunflower और सूरजमुखी, जिसको आप टेडी बियर Sunflower भी बोलते हो, जो उसकी अलग वैरायटी होती है वैसे। और दोस्तों जो ये वाला Sunflower का पौधा रहता है, इसके लिए सबसे बड़ी जो चीज़ रहती है पॉट रिक्वायरमेंट। जब भी आप इस पौधे को लगाते हैं, इसके लिए जो गमले का चुनाव होना चाहिए वो इसके साइज़ के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अभी मैंने यहाँ पे एक गलती की थी, पर फिर भी फूल अच्छे से खिले हैं कि मैंने जो गमला है वो थोड़ा सा छोटा ले लिया है, पर कम से कम आपको दस इंची का गमला Sunflower के लिए लेना है अगर आप इसकी बढ़िया ग्रोथ चाहते हो। आप देख सकते हो जो फ्लावरिंग है इसमें बहुत अच्छे से हो रही है, बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे। और Sunflower विंसेंट मिक्स जो होती है कट फ्लावर वैरायटी, वो मेरी सबसे ज़्यादा फेवरेट है, जो मैं इस बार लगाऊंगा और आपको दिखाऊंगा भी। इसको पानी की कमी बिल्कुल भी मत होने दीजिएगा, क्योंकि पानी की कमी के कारण इसके नीचे वाले पत्ते बहुत पीले होने शुरू हो जाते हैं और साइज़ इसका छोटा होने लग जाता है फूल का, इसलिए ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है zinnia. zinnia में भी दोस्तों आपको बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे और वैरायटीज़ भी इसमें बहुत सारी हैं। zinnia एक ऐसा पौधा है जो समर और विंटर दोनों में चल जाता है। वैसे समर में इसका ज़्यादा अच्छे से कलर निकल कर आता है। और ये जो देख सकते हो ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा रेयर वैरायटी है zinnia की, स्वेजल सीरीज़ की zinnia की वैरायटी आती है। और बीज इसके थोड़े से महंगे ज़रूर होते हैं, पर जब इसके फूल खिलते हैं तो बहुत बढ़िया लगते हैं। इसके आप बीज सेव कर सकते हो, पर मेरे ज़्यादा गर्मी होने के कारण बीज इसके यहाँ पर बनते नहीं है। पर फिर भी अगर आप इसको लगाना चाहें ज़रूर लगाएं। ये आपको कहीं कहीं मिलेगी वैरायटी, अगर आपको मिले आप ज़रूर लें। और इसमें दोस्तों जो ड्वार्फ वैरायटी है उसमें ज़हारा मिक्स बहुत अच्छे से चलती है। अगर दोस्तों आप ऐसे ही बीज लेना चाहते हो, जैसे विंका हो गया, zinnia, Sunflower, कोई भी बीज आपको गार्डन दोस्त की वेबसाइट पे Available हो जाएंगे। बहुत जो बीज हैं F1 imported हैं और कुछ बीज ओपन पॉलिनेटेड है, जो भी आपको सही लगे वो आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है फ्रेंच मैरीगोल्ड। फ्रेंच मैरीगोल्ड या हम कह सकते हैं गेंदी, जिसको हम बोल देते हैं, गुलसर्फी भी बोलते हैं काफ़ी लोग, पर वैसे वो दूसरा पौधा रहता है। और ये दोस्तों बहुत ही हार्डी होता है। पर मैं आपको ये बता दूं, जो भी आप गेंदे का पौधा गर्मियों में लगाते हो उसका जो हाइट होती है, जो उसका आप कह सकते हैं ड्वार्फनेस नहीं होती, जितना हम सर्दियों में देखते हैं कि पाँच छः पत्तों के बाद पौधा फूल निकालना शुरू कर देता है। पर गर्मी में थोड़ा सा पौधा लंबा ज़रूर जाएगा, पर फूल आपको ज़रूर देगा। इसको पानी टाइम पे देते रहिएगा। और आप इनकी कटिंग भी लगा सकते हैं, गर्मियों में लगाई जा सकती है, अब सिर्फ आपने शेड में रखना है। हफ्ता पंद्रह दिन बाद जब इसकी रूटिंग हो जाए और उसके बाद आप इसको एक्सपोज कर सकते हैं सनलाइट में। और साथ में इसको काउडंग कंपोस्ट ज़रूर देना, क्योंकि उसके साथ ही इसकी जो फ्लावरिंग है और ज़्यादा बेहतर होती है। और दोस्तों हमारा जो अगला पौधा है इसका नाम है Gompherna. Gompherna में दोस्तों बहुत अच्छे फूल आते हैं और ये मेरा फेवरेट प्लांट है। छोटे छोटे इसके फूल आते हैं, पर इकट्ठे जब खिलते हैं बिल्कुल अलग से लगते हैं सभी पौधों से। और इसमें आपको मिक्स कलर भी मिल जाएंगे, कलर वाइज भी मिल जाएंगे। और स्ट्रॉबेरी एक इसका कलर आता है जो थोड़ा सा कम मिलता है नर्सरी में, आप बीज से लगा सकते हैं। सभी के बीज आपको गार्डन दोस्त की वेबसाइट या फिर कोई और जगह से भी आप परचेज़ कर सकते हैं। और इसको दोस्तों लगाने के लिए आठ इंच का गमला चुने, क्योंकि मैंने पहले छोटा गमला चुना था, उसमें इसकी ग्रोथ बढ़िया नहीं बनी थी, तो मैंने ट्रांसप्लांट करके देखा तो थोड़ा बहुत इसमें फ़र्क मुझे दिखने को मिला था। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो पॉट रिक्वायरमेंट है इसके लिए आठ इंची का कम से कम आप रखिएगा और पानी आपको इसको टाइम पे डालना है, जिसके साथ इसमें ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं रुकेगी। और दोस्तों हमारा जो लास्ट वन प्लांट है इसका नाम है कॉस्मोस। कॉस्मोस दोस्तों एक ऐसा पौधा है जो बहुत ही हार्डी प्लांट है। इसमें दो वैरायटीज़ आ जाती हैं, कॉस्मोस कैसानोवा जिसमें आपने देखा होगा पिंक, वाइट और रेड कलर के फूल निकलते हैं, और दूसरा है कॉस्मोस कॉस्मिक मिक्स, या फिर इसमें कलर वाइज भी आपको रेड भी मिल जाएगा, ऑरेंज भी मिल जाएगा, येलो भी मिल जाएगा। ये सभी हार्डी प्लांट होते हैं। और सबसे ज़्यादा दोस्तों इसमें बढ़िया चीज़ है कि इसको आप कट करके रख भी सकते हैं पानी में, और मैंने देखे थे रख के, पर ये जो हाइट इतनी बड़ी नहीं थी तो इतने अच्छे नहीं लग रहे थे, पर इसके कट फ्लावर वाली वैरायटी भी आती है तो आप वो भी लगा के देख सकते हो। कॉस्मोस को दोस्तों पाँच छः पौधे इकट्ठे लगाओगे तभी ज़्यादा अच्छे से इसका कलर निकल कर आएगा और ज़्यादा बढ़िया लगेगा। तो ये दोस्तों कुछ पौधे थे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों आगे जाके मैं बहुत सारी वीडियोस बनाऊंगा, मेरा चैनल ही इसी पर है कि मैं flowering Plants के बारे में ज़्यादा जानकारी दूं। तो आपको सिर्फ यही करना है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिसके साथ आपको सभी अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। और साथ में अगर आपको कोई और क्वेश्चन है रिगार्डिंग एनी प्लांट, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वैसे मैं नेक्स्ट वीडियोज़ में बताऊँगा कि आप समर के सीड्स कैसे तैयार कर सकते हैं। मैंने पहले बताया है, पर व्यूअर्स की फिर से कमेंट में कहा है कि आप दोबारा से बताइए, तो मैं आपके लिए वो वीडियो बनाऊंगा। So thank you for watching and please please do subscribe my YouTube.